हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Chhoti SIP बड़े लक्ष्य, स्मॉल SIP बिग टारगेट, इसी पे आज बात होगी कि हम आज छोटी छोटी SIP से बड़े लक्ष्य क्या हासिल किए जा सकते हैं। देखिए, पहली चीज़ तो म्यूचुअल फंड का कॉन्सेप्ट ही यही है कि आप यहाँ पे निवेश चाहे भले ही कम अमाउंट करें, लेकिन टाइम जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके उतना दीजिएगा। देखिए, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान SIP का मतलब ही यही हुआ कि हर महीने आप एक अमाउंट जमा करते रहें। या पहले समय में जो एक गुल्लक होता था घर में, पुराने समय में जो लोग पुराने होंगे जिनकी उम्र 50-60 साल होगी, या अपने घर में दादा दादी नाना नानी से पूछिए, वो लोग बताएंगे कि गुल्लक में सभी लोग कैसे पैसे इकट्ठा करते थे। उसके बाद फिर महीने या साल भर में काम इकट्ठा होता था। मान लीजिए घर में साइकिल खरीदनी है या कपड़े किसी के बनवाने हैं, तो ये होता था एक गुल्लक बना लीजिए, इसमें सारे खर्च हो जाएंगे। उसी का मॉडर्न रूप आप कह सकते हैं, SIP भी कह सकते हैं कि यहाँ ज़्यादा बड़ी, अगर मान लीजिए जिस हिसाब से आपके लक्ष्य हैं उसी हिसाब से अपना जो है गुल्लक तैयार करिए, इलेक्ट्रॉनिक गुल्लक। पहले अपने बैंक अकाउंट में पैसा रखिए, उससे फिर डेबिट होकर के म्यूचुअल फंड कंपनी के पास जाएगा। SIP का मतलब ये होता है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, कि आपके बैंक अकाउंट से जो पैसा आप डिसाइड करते हैं, इसमें अमाउंट आपकी इच्छा अनुसार डिसाइड होगा। ये नहीं कि कोई दूसरा बता दे कि आपको हज़ार रुपये, दो हज़ार, पाँच हज़ार, बीस हज़ार रुपये की ही SIP करनी है। समय भी कितने समय के लिए करना है ये आपके ऊपर निर्भर है। इसके लिए आप स्वतंत्र हैं। ये नहीं कोई किसी के दबाव में आवे कि वो कहे तीस साल के लिए ही करनी, तीस साल के पहले आपको कोई पैसा नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं है। यहाँ पे डेट भी किस डेट में किस तारीख को आपके बैंक अकाउंट से पैसा डेबिट हो, ये भी आपके ऊपर ही है। आप जिस तारीख को चाहें उस तारीख को डेबिट हो जाएगी। लेकिन ये नहीं कि इस महीने आपने कहा कि मेरी अकाउंट से 20 तारीख को हो, अगले महीने आपने कहा 25 तारीख को, ये संभव नहीं है। जितनी बार आप अपनी डेट चेंज करेंगे उतनी बार आपको एएमसी में रिक्वेस्ट करनी होगी, फिजिकल फॉर्म साइन करके देना होगा। पिछली वाली SIP आपकी क्लोज होगी, दूसरी SIP उस डेट में रजिस्टर्ड होगी। इसलिए ये गलती ना करें कि आप अपनी SIP की डेट हर महीने या 3-4 महीने में चेंज करना शुरू कर दें। ऐसा मत करिएगा कि किसी ने कहा नहीं 20 तारीख को तो ज़्यादा अच्छा रिटर्न आएगा, 25 को तो इससे अच्छा आएगा, 1 तारीख को होगा तो इससे अच्छा रिटर्न आएगा। ऐसी गलती मत करिएगा। जो पहले आप डेट डिसाइड कर लेंगे उसी एक डेट को रखे रहें। हाँ, आपको लगता है कि हमको इस डेट में चाहिए तो दूसरी एक SIP और शुरू कर लीजिए। फंड सिलेक्शन भी आपके ऊपर निर्भर है। आप चाहे तो खुद सेलेक्ट कर लें या किसी वित्तीय सलाहकार की हेल्प ले सकते हैं। फाइनेंशियल कंसल्टेंट्स, एजेंट्स की बात नहीं कर रहा हूँ, वित्तीय सलाहकार।
ये नहीं किसी एक म्यूचुअल फंड कंपनी में कोई काम करने वाला है, उसने आपको सेलेक्ट करके बता दिया कि हाँ इस कंपनी के इस फंड्स को ले लीजिएगा, बहुत अच्छा रिटर्न आएगा। क्योंकि रेस में देखिए, जब रेस होती है, ऐसा नहीं कि जो एक साल में विजयी हुआ वही नेक्स्ट ईयर भी विजयी होगा, विनर्स चेंज होते रहते हैं। उसी तरह से फंड्स के रिटर्न भी अलग अलग आते रहते हैं, उसमें कई चीज़ें होती हैं। तो आपका जो वित्तीय सलाहकार होगा ये अच्छी तरह से आपको डिसाइड करके बता देगा कि किस फंड्स को लेना चाहिए, किसको नहीं लेना चाहिए, या कौन सा फंड किसके लिए सूटेबल है। देखिए, अगर मान लीजिए कोई ये सोचे कि हम जो है सिर्फ पाँच साल के लिए SIP चलाएंगे, उसके बाद नहीं, और या कि मान लीजिए कोई दूसरा आदमी व्यक्ति है उसके साथ का, एक मिस्टर ए और बी है, मिस्टर ए ने अपनी SIP शुरू की, उन्होंने उसको 25 साल कंटिन्यू किया, उनके साथ एक मित्र थे, उन्होंने भी अपनी एक SIP शुरू की, 25 साल तो उन्होंने भी अपनी SIP चलाई, लेकिन इन्होंने क्या किया, 5 साल जब पूरे हुए तो अपने पैसे को निकाल लिया। फिर अगले साल पाँच साल पाँच साल एक महीना जब हुआ तो दूसरी SIP शुरू कर दी कर दी या उसी को कंटिन्यू रखा। इस तरह से इन्होंने अपनी SIP से टोटल 4 बार पैसे निकाल लिया। जब 25 साल इनके भी पूरे हुए तो इन्होंने कंपेरिजन किया तो मिस्टर ए थे जिनकी SIP कंटिन्यू चली थी, उनके उसमें बहुत अच्छे रिटर्न आए, और जिन्होंने हर 5 साल में पैसा निकाला था उनकी SIP में देखा जाए तो शायद जो बैंक के बराबर रिटर्न थे वही आए थे। किसी किसी साल हो सकता है उनका लॉस भी हुआ होगा, नहीं तो एवरेज जो है वही होगा। और इस पर भी पूरा कैलकुलेशन नेक्स्ट वीडियो में हम लोग लेंगे। तो यहाँ से देखिए ये स्पष्ट हो रहा है कि जितना लंबे टाइम के लिए SIP चलेगी उतना ज़्यादा अच्छा रिटर्न आएगा। तो छोटी SIP हमेशा बड़ा लक्ष्य आपका कंप्लीट करेंगी। वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। अगर चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।